नौरात्र की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुपकामनाय माता दी नौरात्र में माता रानी के बहुत सारी ऐसे पसंदिदा वस्तू है जो हम उन्हें अर्पित करते हैं और चुकि सब कुछ तो उन्हीं का है और उन्हीं को अर्पित कर रहे हैं इस भावना के साथ आप पूजा करेंगे तो आपको ज्यादा सो फल मिलेंगे लेकिन आज हम आपको एक सिक्खे का तोटका बताएंगे देखिए नौरात्र में सिक्खे का बहुत महात बढ़जाता है क्योंकि सिक्का कोई भी पूजा पाठ हो पर अगर सही तरीके से आप सिक्के भेट कर देते हैं जो कलस में सिक्का रखा है उसका क्या करें क्या उसको दान कर दें या फिर आप संभाल कर रखें हर व्यक्ति धन के लिए सुबह से रात तक भागता रहता है और आजकल के समय में महंगाई आपको अगर कितना भी कमा लें तो कम ही पड़ जाता है लेकिन एक छोटा सשखेय का प्रयोग है आप करते हैं आपके जीवनमसक्षी मुख्षे का स्वाइब经 एक दो लखत होने लगती है तो सबसे पहले हम आपको बता दें आपकी जानकारे के रिए जब भी किसी से आप पैसे लेते हैं तो पैसे पाँचो उंगली से पकड़ कर ली जिए तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी नो के नो गरह का साथ आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में कोई विवेक्ति आपको दो उंगली से पकड़ कर पैसे देता है तो वह पैसे आपको बरकत नहीं देगा इसलिए कोसिस करें जिन से आप पैसे ले रहे हैं वह भी सब्षिय पकड़ के ही आपको पैसे दें और आपphin सभीं पकड़ कर ही पैसे लीbenग तो यह को सिंपल करें दूसरा यह है कि जैसे कि की कौई तो न लो इख किसी को कोई नेग देते हैं तो 11-1 ऐसे दें इस दे दिए पचास दे दिए ऐसे मत दीजिए और कभी कभी क्या होता है एक का सिक्का नहीं है तो आप दो का सिक्का दे देते हैं तो यह भी मत कीजिए चलिए आज हम आपको एक छोटा सा प्रियोग बताते हैं बहुत सिंपल प्रियोग है देखे कई बार क्या होता है आप आप इसको मा लक्षमी के सामने कपड़े पर लॉंग और सिक्का रखकर रखते हैं यह प्रियोग आप किसी भी अमवस्या के दिन पुर्णिमा के दिन खड़ सकते हैं रखने के बाद इसको आप आप चाहें तो लक्षमी जी का मंद्जब कर सकते हैं ओम स्रिंग स्रिय नमा फिर इ आप एक सिख्का ले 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 अविसे सिख्य पर आप अपने नाम का पहला अक्चर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैंmember मम लिख लें अब अपने घर की च्छत पर जहां पानी का टंकी है उसके उपर रख दें नाम का पहला जो अक्षर लिखा है आपने वहास्मां की तरफ होगा सिक्के पर जो लखा है आपने और रात भर चंद्रमा की छाया में रहने दे फिर अगले दिन सुबाइस को उठा कर अपने पर्स में रख लें जब तक ये सिक्का आपके पास है आप देखिएगा धन आता रहेगा कई बार कर्ज बहुत परिसान करता है तब एक छ सिक्का इसको बांध कर अपने उपर से साथ बार उल्टा वार लें या तीन बार और कहीं भी पीपल के नीचे रख दे बिना पीछे मुरे घरा जाए आपका कर्ज बड़ा से बड़ा कर्ज उतर जाएगा अगर धन की मुस्किल ज़्यादा परिसान करे तब आप एक छोटा सिंदूर से अब उसमें पानी रग दें और एक सिक्का रख दें और अगले दिन पानी को आप पौधे में इस कलश को आप सुरक्षित रख लें तो प्षी घरा करे जानी जैसे की आपने आज किया तो कल भी करें यह प्रियोग लगातार पांस दिन कीजेगा बाद में शिक आप अपने घर में एक मिट्टी के बरतन में, मिट्टी का कलस में, या आपके घर में मिट्टी का बरतन नहीं है, तो एक दीपक ले लें, उसमें चाबल और दुर्वा घास रखें और एक सिक्का रख दें, सिक्का को चाबल से कभर कर दें, मिट्टी के दीपक में या दकिये करणने के लिए एक चोटा सा काम कीजिए एक अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात नहीं तो आप एक प्लेट ले ले और इसमें एक सिक्का रखें और इसके ऊपर चावल के कुछ दाने रखें और इस बरतन को आप अपने जब भी आपको खास काम के लिए जाना हो तो उसमें प्लेट में चावल के दाने अपने पास रखे चले जाया या सिक्का भी रख सकते हैं ऐसा करने से आपका काम पूरा होगा अगर सनिदेव की परिशानी है तब एक काला रंग का कपड़ा ले ले उस पर एक कोईन डग दे और इसके साथ ही थोड़ा सा काली उड़द एक मुठी सवा मुठी ले ले थोड़ा सा काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन बार या पांच बार उतार ले और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दे सनी समंधी जो भी दोस होगा वो समाप्त हो जाएगा तो ये किस्मत बदलने वाले टोटके हैं जो आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा वैसे गनेज जी को चुकि इस बार बहुत खास दिन बना है और जब भी अमोस्यतिति हो या बुद्वार का दिन हो उस दिन एक चोटा सा काम कीजिए आप जब गनेज जी की पूजा करते हैं तो एक सिक्का और एक सुपाड़ी गनेज जी को और पित कर दें और जब भी किसी खास काम से जाएं तो जो सुपाड़ी है सिक्का और गनेज जी के पास रहने दे उसको अपने पौकिट में लेके चले जाएं काम आपका सफल होगा फिर लाके सुपाड़ी को गनेज जी के सामने रख दीजिएगा कई बार होता है कि आप के घर में पैसा नहीं ठिकता तब ऐसे में आप कलस वाला उपाई कीजिएगा जो हमने कहा कि मिट्टी के कलस में आप स्वस्तिक बनाईए और एक सिक्का रख दीजिएगा धन की बरकत होती है उससे हमेशा ही रखे रहें तो वो भी और अच्छा रहेगा वैसे पूजा अस्थान पर आप चावल और दुर्वा के साथ सिक्का जगर अगर रखते हैं तो वो आपके खुसियों में चार चांद लगाता है ये परियोग आपको एकदम से धन की मुस्किल से बाहर निकाल लेगा लेकिन अगर आप सिबजी के मंदिर में पूजा करते जाते हैं और सिबजी को पूजा करने के बाद दक्छिना की रूप में कुछ सिक्के का भेट करते हैं तो ऐसा करने से भी सिबजी की किरपा से जीवन में धनकी कमी नहीं होती और साम के वक्त जब आप दिया जलाते हैं तब दीपक में सिक्का डाल कर ही जलाएं और ये सिक्का रूच आप डालिएगा नकात्मक उर्जास माप्त होगी और अच्छे अबसर जीवन में मिलेंगे जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा और आप चाहते हैं कि नौकरी बैपार में खूब आपकी तरक्की हो तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बाहंद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही खासकर सनीवार के दिन आप गरीबों को खाने पीने के वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी भी अमवस्य को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए भूला भुआ भाग भटका हुआ भाग भी आपके पास आ जाएगा और अगर लक्षमी टिकती ही नहीं तो थोरा सा धनिया और एक सिक्का एक मिट्टी के बरतन में रखकर अपने घर के पुजास्तान पे रहने दे एक मेने के बाद इस सिक्के को उठाकर समाल के रखिए औ कैसे किसमा साथ देता है लेकिन अगर बुरे सपने आते हों टिंसन ज्यादा है तब रात में सोने के पहले आप एक सिक्का और एक तुल्सी का पता रखकर सोजए अगले दिन तुल्सी का पता मिट्टी में दवा दे सिक्का किसी पास के मंदीर के दान पेटी में डाल दे नौरंड में जो आपने कर श्ट हैं जो इसमें सिक्खा डाला है। जो आप मातरानी की पूजा कर रहे हैं। करूज जो आपने सिक्खा भीट किया लक्षीना तो भीट करेंगे ही। अखिर उन पैसों का क्या करें, देखिए सबसे पहले पार किलस में जल है, उसको आप पूरे घर में चिरकाओ कीजिए, बाकी का बचा हुआ पौधे में डाल दें, सिर्फ घर में नहीं, लोगों के उपर भी आपके गर में जितने लोग है, सब के उपर चिरकाओ करें, दूस आप संभाल रहा है आप माता रानी की पुजा भी कर रहे हैं तो जो आपने घर में कलस अस्थापित किया है उसमें सिक्का जो डालिएगा और बाद में यानिकी जब आप कलस विसर्जन करेंगे तब जो सिक्का है उसको लाल कपड़े में संभाल कर धनस्तान पर रख दें बर नवरात्र में किसी भी दिन एक दिन आप कच्चा दूद गया का दूद होता है उसमें एक सिक्का डाल कर चांदी का सिक्का या दखिए माता रानी को भोग लगा दें और फिर इस सिक्के को आप सम्हाल कर रख लें और जो दूद है थोड़ा थोड़ा एक बुन दोबुन का अलग लग महत्र है और नौरात के दिनों में नो कुलों को मजबूत करने के लिए आप तमाम परियोग कर सकते हैं धरनिवाद हम फिर मिलेंगे जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महादेब चरू लिखे घरनिवाद